हेलो फ्रेंड, मैं आज आप लोगों के एक कंटिन्यूअस boat बना के दिखाऊँगा जो कंटिन्यूअस फ्लोट पानी के ऊपर चलते रहेगा। इसके लिए सबसे पहले हमें एक boat, एक छोटा सा प्लास्टिक का boat लेना होगा। उस boat को पानी पर छोड़ने पर तो नहीं चलेगा। इसके लिए हमें boat के पीछे की तरफ थोड़ा सा साबुन लगाना होगा, soap, कोई भी soap लगाने से होगा, कपड़ा धोने वाला साबुन लगाने से अच्छा होगा। तो हम लोग उसी को लगाते हैं। देखिए थोड़ा सा, थोड़ा सा इस, थोड़ा सा इसमें लगाए, लगाया हुआ है साबुन। बस इसको अब सिर्फ छोड़ देना है, सिर्फ छोड़ देना है पानी के ऊपर। ये देखिए boat कितना स्पीड से चल रही है, अपने साइज के अनुसार ये काफ़ी तेज़ से चल रही है boat. अब boat का डायरेक्शन बदल देते हैं। देखिए अपने साइज के अनुसार ये काफ़ी तेज़ चल रही है boat. अब पानी, अगर पानी, पानी का कंडीशन जानने के लिए और एक छोटा सा boat जिसके पीछे साबुन वुन कुछ नहीं लगाया हुआ है, उसको भी छोड़ देते हैं। वो boat पूरा स्थिर है, देखिए ये boat पूरा स्थिर है, पर ये boat काफ़ी स्पीड से चल रही है। देखिए अब ये इसको ये टकराने वाली थी, इसलिए इसको फेंक दिया दूसरे की तरफ। ये boat चल क्यों रही है, इसका कारण है इसके पीछे जो साबुन लगा हुआ है वो surface tension, surface tension की वजह से चल रही है। साबुन और पानी जो घुल रही है यहाँ इसके पीछे, वो surface tension के कारण चल रही है। Surface tension का फार्मूला होता है एफ बाई लेंथ। इसके पीछे जो साबुन लगाए हुए हैं वो कितना लेंथ में लगाए हुए हैं, जो उसी के आधार पर ये चल रही है। इसका लेंथ लगभग एक सेंटीमीटर का होगा और इसका surface tension साबुन का होता है 0.72, उसी के आधार पर इस पर फोर्स लग रही है और उसी फोर्स से ये साबुन जो surface tension हो रहा है इसको पीछे ढकेल रही है और उसी से ये चल रही है boat.